नमस्कार दोस्तों, wealth sky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में हम बात करेंगे Bank Nifty Option Chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे। तीस हज़ार के ऊपर जाके बैंक निफ्टी ने क्लोजिंग दी है, काफ़ी पॉजिटिव सिग्नल जनरेट किया है यहाँ पे। तो क्या अब ये दोबारा तीस हज़ार छः सौ के लिए बढ़ेगा या यहाँ से दोबारा से करेक्शन फेस करेगा? क्योंकि दिक्कत सिर्फ एक ही है बैंक निफ्टी में कि जो बैंकिंग है वो ऑलमोस्ट हर बैंक पहले से ही काफ़ी अच्छा पार्टिसिपेट कर चुकी है मूवमेंट में और कोई 10% कोई 15% 20% तक रनर अप दे चुकी हैं। अब क्या उनमें ऊपर के लेवल पे दोबारा से प्रॉफिट बुकिंग आएगी या फिर एक नया life time high bank Nifty दोबारा से लगाने के लिए तैयार हो रहा है? तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे और समझने की कोशिश करते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे कि मैं बात करूँगा आपसे ऑप्शन चेन के डाटा पे और देखेंगे यहाँ पे कि किस लेवल पे यहाँ पे पुट राइटिंग हो रही है, किस लेवल पे कॉल राइटिंग हो रही है, कहाँ पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, कहाँ पे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। सबसे पहले क्लोजिंग की बात करेंगे यहाँ पे तो तीस हज़ार एक सौ चार की क्लोजिंग आई है, तीस हज़ार सौ के ऊपर क्लोजिंग आई है। जो रेजिस्टेंस बनता है वो तीस हज़ार दो सौ तीन सौ के बीच में बनता है। तो देखते हैं क्या वो रेजिस्टेंस बनेगा या नहीं बनेगा। तो सबसे पहले तीस हज़ार का लेवल देखते हैं, जो कि एक इंपॉर्टेंट हर्डल बन रहा था, बट वो आज पार होके यहाँ पे मार्केट में क्लोजिंग आई है बैंक निफ्टी की, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सिग्नल जनरेट हुआ है ऊपर की साइड के लिए। सबसे पहले तीस हज़ार की पुट की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे फाइव लाख फोर्टी सेवन थाउजेंड का ओपन इंटरेस्ट ऐड हो गया है यहाँ पे। तो इसका मतलब क्या है कि अगर एक दो दिन बैंक निफ्टी तीस हज़ार के ऊपर ट्रेड करता है तो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम करने लगेगा तीस हज़ार का लेवल, जो कि इस सीरीज़ के लिए होगा। दूसरी चीज़ हम देखें यहाँ पे उनतीस आठ सौ के लिए आप काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उनतीस आठ सौ की जो पुट है वहाँ पे देखिए छः लाख ग्यारह हज़ार का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हो गया है। तो ये चीज़ बता रही है कि उनतीस हज़ार आठ सौ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि यहाँ पे कॉल राइटिंग जो हो रही है वो सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड फिफ्टी टू थाउजेंड का ओपन इंटरेस्ट के साथ हो रही है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे पुट राइटर ज़्यादा है, कॉल राइटर कम है। तो उनतीस आठ सौ पे आप क्या करना है, बाय करके काम करना है। दूसरी चीज़ अगर देखी जाए यहाँ पे ऊपर की साइड पे तो तीस हज़ार पाँच सौ का लेवल है, जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और क्रूशियल रेजिस्टेंस का काम करेगा, क्योंकि यहाँ पे फाइव लाख नाइन्टी एट थाउजेंड का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और पुट पे यहाँ पे सिर्फ इक्कीस हज़ार का है। उसके बाद अगर बात किया जाए तो तीस हज़ार चार सौ पे तीन लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है कॉल पे, लेकिन पुट में क्या हो रहा है, सिर्फ छः हज़ार का है। वहीं अगर तीस हज़ार तीन सौ की बात करें तो चार लाख तैंतीस हज़ार का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और पुट में कितना है यहाँ पे तीस हज़ार का, तीस हज़ार तीन सौ की कॉल पे। तो इसका मतलब क्या है कि ती, तीस हज़ार दो सौ, तीस हज़ार तीन सौ स्टिल एक रेजिस्टेंस जोन ही है, क्योंकि यहाँ पे पुट राइटर नहीं खड़े हैं तो यहाँ पे कॉल राइटर्स खड़े हैं। तो इस जोन में आते ही बैंक निफ्टी में प्रॉफिट बुकिंग आएगी। तो इस चीज़ को आप क्लियर समझ लीजिएगा कि तीस हज़ार दो सौ और तीन सौ के बीच में आपको काम करना है पुट लेके।
अगर आप कॉल लेके काम करते हो तो मुझे नहीं लगता इतना आपके चांसेस होंगे कि आप उसमें गेन ले सको, बट अगर आप पुट लेके काम करते हो तो आपके हायर चांसेस होंगे ये, जिसमें कि आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी नीचे दोबारा तीस हज़ार तक के टारगेट के लिए और आपको अच्छा खासा गेन हो सकता है। तो I hope दोस्तों ये डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।